जी हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सबका फिर से एक बार हमारे इस YouTube channel पे और मैं हूं आपका होस्ट पीयूष कांत मिश्रा। हम जैसा कि आप सभी जानते हैं अभी python सीख रहे हैं और 30-35 वीडियोस हमारे आ चुके हैं, तो बहुत ही जल्दी ये सीरीज़ भी एंड की तरफ बढ़ती हुई जा रही है। और हम अभी classes and objects पढ़ रहे थे, तो आज थोड़ा चाय के साथ आप सभी लोगों का स्वागत है। और रात के बज रहे हैं 8 जब ये वीडियो आएगा आपके पास। तो हम आज अपने इस classes and object को थोड़ा सा और आगे की तरफ मॉडिफाई करते हैं और आज हम थोड़ा सा देखते हैं कि किस तरीके से हम क्लासेस को और ऑर्गेनाइज कर पाएंगे python में। चाय के चुस्कियों के साथ हम इस कोड को शुरू करेंगे और आपको बस इतना सा करना है, दो तीन चीज़ें जैसा हर बार मैं बताता हूँ क्योंकि आप लोग करते नहीं हो, इसलिए आपको सब्सक्राइब कर देना है और लाइक वाइक कर देना है, ठीक है। फिर आगे इस वीडियो को आप कंटिन्यू करें और अपना पढ़ाई करना शुरू कर दें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं फिर, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने यहाँ पे python ये क्लास हमने बनाई थी ई कॉमर्स और हमने लास्ट में देखा था इनहेरिटेंस कैसे करते हैं। अब यहाँ पे आप देख रहे होगे कि ये कोड कुछ बहुत ही ज़्यादा लंबा हो गया, कुछ लाइक 70 लाइन्स हमारे कंप्लीट हो गए हैं और बहुत सारी चीज़ें इसमें हो गई हैं कि एक में ही मिक्सअप हो गया है। तो python एक हमें बहुत ही अच्छी चीज़ देता है जिसको हम बोलते हैं क्लास को इम्पोर्ट करना। बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा होगा, अगर आपने नहीं भी पढ़ा तो हम आज इसको थोड़ा सा अच्छे देखेंगे। इसमें क्या होता है कि जैसे हम एक एक फाइल बनाते हैं python की, यहाँ पे हमने हर एक फाइल बनाई है। इसमें भी क्या होता है कि आप क्लासेस को एक डिफरेंट फाइल में सेव करो और आप वो वाली फाइल को आप यहाँ पे यूज करो। कितना अच्छा होता है ना कि क्लोथिंग का एक अलग, मतलब एक मैं प्रोडक्ट का एक अलग कोई फाइल बना देता, इस वाले प्रोडक्ट की एक अलग फाइल बना देता और एक मैं मेन फाइल बना देता जहाँ पे मैं इन सभी फाइलों को उठा उठा के वहाँ पे ग्रैब करके वहाँ पे ला रहा हूँ और वो सब कुछ मज़ेदार तरीके से कोड वहाँ पे रन कर रहा है। लाइक कितना कितना बहुत ही आलीशान तरीके से हम अपने कोड को प्रेजेंट करते हैं कि इतना अच्छा सा दे रखा है, ये फाइल चाहिए तो इधर पड़ा है, ये फाइल चाहिए इधर पड़ा है, ठीक। अब यही होता ही है क्योंकि अगर आप समझो एक फ्लिपकार्ट अगर आपने एक वेबसाइट बना दी या अमेजन टाइप की वेबसाइट एक आपने बनाई, तो आप इतना सारा कोड आप एक ही फाइल में तो लिख नहीं पाओगे, इसके लिए आपको मल्टीपल फाइल्स चाहिए। तो इसी प्रकार से python में भी होता है। तो इसके लिए हम क्या काम करते हैं, अपने इंटरमीडिएट में ही एक हम नया फोल्डर बना लेते हैं यहाँ पे, जिसका मैं नाम देता हूँ 10 इंपोर्टिंग Classes, ठीक है। इसको अगर आप जाएं तो 9 के बाद आप 10th number पे आप इसको देख सकते हो, ठीक है। अब हम इसमें चलते हैं। इसमें मैं एक क्या करूंगा, मैं एक प्रोडक्ट की क्लास और इसकी सबकी क्लासेस अलग करूंगा। तो मैं सबसे पहले एक यहाँ पे एक फाइल बनाऊंगा जिसका मैं नाम रखूंगा प्रोडक्ट क्लास, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ products.py, ठीक। अब इस products.py में मैं क्या करूंगा, जितने भी प्रोडक्ट हैं हमारे ना, बुक और ये सभी जितनी चीजें हैं, ये मैं यहाँ पे करता हूँ। चलो सपोज करो हम क्या करते हैं, यहाँ पे बुक वाला ही अभी उठाते हैं। ये क्लास हम यहाँ से मैं कॉपी करूंगा और मैं सिंपल मैं इधर यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी मुझे इसके लिए प्रोडक्ट वाली भी फाइल यहाँ पे चाहिए, तो वो मैं क्या करता हूँ, मैं इधर जाऊंगा और मैं यहाँ पे इस क्लास को कॉपी करके इस प्रोडक्ट में डाल देता हूँ, क्योंकि मैं सारे प्रोडक्ट्स इसके अंदर डाल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि इनहेरिटेंस हमने यूज़ किया, हमें इसकी भी जरूरत पड़ेगी। तो प्रोडक्ट और बुक, मैंने यहाँ पे ये दो Classes यहाँ पे डाल दिया। अब हमें क्या करना होता है, मान के चलो मैंने एक प्रोडक्ट क्लास बना दी, इसमें सारा सब कुछ हमारा अलग अलग। अब मैं इसके बाद में एक मेन क्लास बनाऊंगा यहाँ पे main.py, ठीक है। इसको हम यहाँ पे प्रोडक्ट और main.py। अब मेन फाइल में, मेन फाइल एक ऐसी जो मेन फंक्शन होता है ना, जैसे C++ आपने पढ़ा होगा, जावा अगर आपने नहीं पढ़ा, मतलब मेन फंक्शन एक होता है, python में भी मेन फंक्शन ही पहले रन करते हैं। तो मेन फंक्शन क्या होता है, इसमें हम अपना जो हमारा इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो हम रखते हैं, जैसे कि ऑब्जेक्ट बना हुआ या कोई चीज़ प्रिंट करानी है या डिस्प्ले कराना हो, वो सब इसमें रखेंगे। बाकी जितना इम्प्लीमेंटेशन का काम है वो हम अलग अलग फाइल्स में अपना उसको सेपरेट करके रख देते हैं। तो इसमें हम क्या करेंगे, अब मुझे क्या चाहिए, देखो प्रोडक्ट की क्लास तो हमने अलग बना दी है, इसको मैं सेपरेटली यहाँ पे खोल के देखता हूँ साइड बाई साइड, तो आपको और अच्छे से समझ आएगा। मैं मेन फाइल को इधर डालता हूँ और प्रोडक्ट यहाँ काट देता हूँ। देखो क्या है, ये हमारी प्रोडक्ट क्लास है, ठीक है, प्रोडक्ट क्लास है। इसको एंटर करके हम यहाँ पे जाके इसको यहाँ डाल देते हैं, ठीक है, ठीक है। प्रोडक्ट क्लास है, पेरेंट क्लास हो गई, यानी इसको बोलते हैं प्रोडक्ट क्लास, प्रोडक्ट क्लास, ठीक है, प्रोडक्ट क्लास। हमें इस फाइल को यहाँ पे यूज करना है, तो python एक आपको यहाँ पे कीवर्ड देता है जिसको हम बोलते हैं import. Import एक ऐसा कीवर्ड है जो कि क्या करता है, आपको दूसरी फाइल्स को उठा के यहाँ पे लाके आपको यूज करने की उसके आपको एबिलिटी देता है, या फिर आपको एक प्रोवाइड कर देता है एक वैलिड, क्या बोलते हो आप उस टर्म को, एक आपको मतलब एक और दे देता है कि ठीक है चलो आप यहाँ पे यूज कर लो, मुझे टर्म नहीं याद आ रहा, ठीक। import आपको करना है। अब क्या import करना है वो चीज़ है, आपको import करना है, क्योंकि हमने ये दोनों फाइलें एक ही फोल्डर में एक ही फोल्डर में डाल रखी हैं, तो हमें इसका पाथ देने की जरूरत नहीं है, ठीक। मेन चीज़ है हमें इसको एक ही फोल्डर में डालना पड़ेगा। देखिए import क्या करेंगे हम, import products, products class को हमने यहाँ पे import करा लिया, ठीक है, ठीक है, ऐसे। लेकिन आप इसमें एक और तरीके से import कराओ, अभी आप करो, आप पहले इस वाली फाइल पे जाओ, आप लिखो यहाँ पे फ्रॉम, किस फाइल से आपको import कराना है, मुझे प्रोडक्ट्स वाली फाइल से, from products I want to import कौन सी क्लास, मुझे प्रोडक्ट क्लास import करानी है। प्रोडक्ट्स में से प्रोडक्ट वाली फाइल में जाओ, प्रोडक्ट्स वाली फाइल में जाओ और मुझे क्या import करा दो यहाँ से, प्रोडक्ट वाली क्लास, ठीक है। सिंपल सी चीज क्लियर हो गई आपको यहाँ पे। तो मैं क्या करता हूँ, इसको साइड बाई साइड इधर लिख देता हूँ, या फिर एक को सबको एक ही में लेके आ जाते हैं, ठीक है। तो प्रोडक्ट्स वाली फोल्डर में जाओ, फाइल में जाओ और उस वाले में क्या करो, आप प्रोडक्ट वाली क्लास को import करा लो। तो इसमें क्या होता है, इसके एक सिंटेक्स क्या होता है, इसको बोलते हैं हम कि फ्रॉम, फिर हम यहाँ पे लिखते हैं मॉड्यूल का नाम, मॉड्यूल नेम import class name, ठीक। ये होता है इसका सिंटैक्स। मतलब क्या मतलब है इसका भाई? इसका मतलब ये है कि जैसे ही आपने किसी के अंदर कोई क्लास बना दी, सिर्फ क्लास आपने बना रखी है, तो उसको आप बोल देते हो that will be known as the module. अब आपका उसको python के नेम नहीं है, वो उसको हम क्या बोलते हैं, this is the module. तो प्रोडक्ट्स हमारे पास क्या है, एक this is the module, और इसके अंदर हमारे पास में एक क्लास पड़ी हुई है जिसको हम प्रोडक्ट क्लास बोलते हैं। अब जैसे ही हमने इसको यहाँ पे इंपोर्ट करा लिया, अब हम क्या कर सकते हैं, इस प्रोडक्ट क्लास के सभी फीचर्स को हम इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब क्लास है तो हम इसका ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो उससे पहले एक जरा सिप ली जाए चाय की, और अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप अभी बटन दबा दो, तब तक मैं चाय की चुस्कियों के साथ आगे बढ़ता हूँ। ठीक है, चलिए। तो फ्रॉम प्रोडक्ट्स import प्रोडक्ट। अब आपको क्या करना है, जैसे ही आपने प्रोडक्ट क्लास यहाँ पे इंपोर्ट करा ली, now you can make the object. हम कैसे ऑब्जेक्ट बनाते हैं कि हमने सपोज करो एक प्रोडक्ट 1 P1 में लिख लेता हूँ, और अब मैं यहाँ पे प्रोडक्ट क्लास लिखूंगा, और प्रोडक्ट क्लास के अंदर now I can access क्या, नेम, प्राइस और ये सारी चीजें मैं इसमें डाल सकता हूँ। सपोज करो हम नेम डाल देते हैं जीन्स, ठीक है, description jeans, blue jeans pant, blue jeans pant, ठीक है, और क्या है, नहीं, क्योंकि प्रोडक्ट क्लास में हमें इतनी चीजें जरूरत है ना। अब मैं क्या करता हूँ, p1 dot, क्योंकि हमने ऑब्जेक्ट बना लिया, अब जो हमारे पास में क्या है, हमें इसमें शो इन्फो है, गेट इन्फो है, गेट कौन सा मेथड हमने लगा रखा है इनको, प्रोडक्ट डिटेल्स, ठीक है, प्रोडक्ट डिटेल्स हम इस मेथड को यहाँ पे कॉल कर सकते हैं। और मैं जैसे ही यहाँ पे इस python main.py को जैसे ही मैं कॉल करूंगा ना, इंपोर्टिंग Classes में हूं ना मैं, cd dot dot cd 10 intermediate classes clear करेंगे हम, और python main.py को रन करूंगा। ये तो it need a description, क्या क्या मुझे चाहिए यहाँ पे प्रोडक्ट क्लास में, name, price and description. Okay, name, price और मुझे क्या चाहिए, डिस्क्रिप्शन। तो प्राइस मुझे यहाँ पे चाहिए ना, 250 मैंने प्राइस डाल दिया, ठीक है। I think यही चाहिए होगा, name, price and description. Okay, let's run this. हाँ ओके, सॉरी, this हम यहाँ पे ये एरर मिल रहा है हमें, तो कॉमा नहीं लगाया, ठीक है। टर्मिनल क्लियर करते हैं फिर शुरू करते हैं। python main.py, तो मुझे क्या मिल गया, details of the product, name jeans 250, description blue jeans pant. अब देखो जैसे ही कोई आप किसी को मेन फाइल दोगे ना तो उसमें तो कुछ है ही नहीं, मेन फाइल आपने क्या किया इसमें सिर्फ ये क्लास इंपोर्ट कराया, बट इसके जो पीछे का जो एक्चुअल कोड है वो कहाँ पे दे रखा है, products.py में, मेन पूरा कोड यहाँ पे है।
ठीक। तो अभी तो आपने एक क्लास यहाँ पे इंपोर्ट करी, बट आपके पास यहाँ पे बुक क्लास भी है ना, तो अगर आपको मल्टीपल Classes इंपोर्ट करनी है तो आपको सिंपल क्या करना है, वो फाइल वो जो मॉड्यूल जो आपने बनाया प्रोडक्ट्स, उसका नाम लिखना है, इंपोर्ट प्रोडक्ट। जितनी भी Classes आपको इंपोर्ट करानी है आप कॉमा लगा के आप इंपोर्ट करा सकते हैं। तो मैंने बुक क्लास इंपोर्ट करा ली, अब मैं प्रोडक्ट क्यों बनाऊंगा, अब मैं यहाँ पे लिखूंगा, जैसे सपोज करो मैं इसको यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ, बुक मैं लिखता हूँ एक बुक वन, बुक क्लास में कॉपी किया मैंने, पहले मुझे चाहिए नेम वन इंडियन गर्ल, ठीक है। इसका प्राइस मैं देता हूँ सपोज करो 300 rupees. It's a book from Chetan Bhagat, amazing. Chetan Bhagat नहीं, कैसी है One Indian Girl is like Indian story about Indian girl, story about an Indian girl, ठीक है, ये है। Then मुझे इसका ऑथर चाहिए, तो author is Chetan Bhagat and genre is like romantic I think, ठीक है, थोड़ा सा है इसमें रोमांटिक भी है। तो now I can access, क्या एक्सेस कर सकता हूँ मैं यहाँ पे जाऊंगा बुक वन डॉट, मैं इसकी जितनी भी चीज़ें एक्सेस कर सकता हूँ, product details I can access. तो प्रोडक्ट डिटेल्स मैंने लिखा, मैंने इसको रन किया और मुझे यहाँ पे इसने सारी इन्फॉर्मेशन दे दी, name one Indian girl, price 300, description this this this. तो सिमिलरली आप चाहते हो यहाँ पे इनहेरिटेंस, अब जितनी भी Classes हैं ना बुक और ये सब कुछ, ये आप यहाँ से उठाइए और इन सारी Classes को आप क्या करिए, कंट्रोल सी, और आप यहाँ पे प्रोडक्ट्स वाले में आप इसको डाल दीजिए, ठीक है ना, बस that's it. और अब हमें क्या करना है, ये सब यहाँ से इंपोर्ट करा लेना है। आप देखो अभी तो बहुत सारी Classes हैं, ठीक, ये एक तरीका होता है इंपोर्ट कराने का, from products import product comma book. इसमें आप स्पेसिफिक क्लास जो जो आपको चाहिए वो आप इंपोर्ट कराओगे। अब अगर आपको चाहिए आपको इसमें कि सारी Classes इंपोर्ट करानी है जितनी है, मतलब जितना भी आपको जरूरत है वो आप करना चाहते हो, तो आपको लिखना है फ्रॉम प्रोडक्ट्स, या फिर फ्रॉम प्रोडक्ट्स भी नहीं, फिर आपको सिंपल लिखना है ना इंपोर्ट प्रोडक्ट्स। जैसे ही आप इंपोर्ट प्रोडक्ट्स लिखेंगे ये सारी की सारी Classes यहाँ पे इंपोर्ट करा देगा। लेकिन अब यहाँ पे आपको क्या लिखना पड़ेगा, इस प्रोडक्ट्स का यूज करना पड़ेगा, प्रोडक्ट्स डॉट बुक। अगर मैं यहाँ पे क्लोथ लगाना चाह रहा हूँ, जब मैं टी शर्ट में लिखता हूँ तो मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा प्रोडक्ट्स डॉट, फिर मुझे यहाँ पे जो स्पेसिफिक क्लास है उसको वहाँ पे लेके आना पड़ेगा। जैसे मैं क्लॉथिंग क्लास लेना चाहता हूँ, अब मैं इसके आगे की चीज़ें यहाँ पे रन कर सकता हूँ। जैसे I want a T shirt, मैंने नहीं डाली है, जिसका प्राइस है 800 rupees, description Puma T shirt है, ठीक है, don't know Puma की टी शर्ट आती भी नहीं आती है, ठीक है, एम है, कलर है, सपोज करो मैं ब्लैक टी शर्ट दे रहा हूँ। Now I can access, what I can access कि भाई अब तो मेरे पास ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जेक्ट का मैं सीधे सीधे कर सकता हूँ एक्सेस ना, product details. Now I can access product details directly, details of the product, t-shirt 800, Puma t-shirt and this. तो इसमें क्या होता है, इसमें आपको सिर्फ ये करना पड़ता है कि प्रोडक्ट्स डॉट लगा के आपको यूज करना पड़ेगा। ये एक तरीका है। और एक तरीका क्या है कि आप मॉड्यूल को लगा के, जैसे ये तो एक हो गया ना, एक तरीका क्या है आपके फ्रॉम, आप मॉड्यूल लिखो आपका जो है इंपोर्ट स्टार। स्टार का मतलब क्या किया, इसने सबको इंपोर्ट करा दिया। अब यहाँ पे आपको प्रोडक्ट्स लिखने की जरूरत नहीं, अब तो जितनी भी क्लासेस है वो इंपोर्ट हो गई, ठीक है, जितनी भी क्लासेस हैं वो इंपोर्ट हो गई। लेकिन यहाँ पे एक कैच है, ये जो इंपोर्ट स्टार वाला जो मैंने थर्ड मेथड दिया ना, ये आपके लिए रिकमेंडेड नहीं है। ये अगर आप कभी भी आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं आगे, तो ये मेथड आप रिकमेंड नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें क्या होता है ना, इसके सारी जो हमें कभी कभार कुछ आवश्यकता भी नहीं होती जिन क्लासेस की, वो सभी इंपोर्ट कर देता है। तो इससे क्या होगा, थोड़ा टाइम बढ़ेगा, प्रोसेस एग्जीक्यूशन में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसलिए आप क्या करो, इन दो मेथड्स का यूज़ करो, या तो फ्रॉम प्रोडक्ट्स इंपोर्ट जो जो आपको क्लासेस चाहिए, एक एक क्लास लाते रहो, जो जिसका यूज़ करते रहो उसका लिखते रहो। तो इससे थोड़ा डिस्क्रिप्शन वो डिस्क्रिप्टिव हो जाएगा कि भाई ये क्लास यूज़ करी, यहाँ पे यूज़ हो गई, उसको हमने लिख लिया। ये भी तरीका अच्छा है इंपोर्ट प्रोडक्ट्स और this this. और ये तरीका is not recommended, I will write like not recommended, ठीक है, और हम इसको कमेंट कर देते हैं, ठीक। तो हम इसको यूज करते हैं। सुनो, जैसे एक तो आपका ये इंपोर्ट प्रोडक्ट्स, अब आप चाहो तो जैसे इतना बड़ा इंपोर्ट प्रोडक्ट्स लिखा है ना, तो बार बार आप प्रोडक्ट प्रोडक्ट क्या लिखोगे, इसलिए आप इसमें एलियास दे सकते हो, एलायस जो भी है, मतलब इसका छोटा नाम दे सकते हो। जैसे आपने लिखा ना इंपोर्ट प्रोडक्ट्स एज करके, आप इसको कोई भी एक स्मॉल नेम दे दो, जैसे पी लिख दिया आपने या प्रॉड लिख दिया, ठीक है, प्रॉड लिख दिया। तो जैसे आप लिखोगे ना प्रॉड डॉट, अब आपको मतलब क्या है कि प्रोडक्ट्स की जगह पे आप प्रॉड यूज कर सकते हो, ठीक है, प्रॉड डॉट क्लोथिंग और इस तरीके से। तो ये इंपोर्ट का फंडा होता है, इसमें आपको इजी तरीके से आप जो है अपने कोड को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। Main file is the file जहाँ पे आपको चीजें करनी है, तो इसमें कोड हमारे पास कितना, बस इतना 1 2 3 4 जितने आप इंपोर्ट करते जाओगे, चीजें लगाते चले जाओ, बस बात खत्म हो गई, ठीक है। हमारी चाय भी खत्म हो गई, ये वीडियो भी खत्म हो गया, आपने अपना काम नहीं किया हो पता नहीं, <laughs> ठीक है। तो बस इतना सा काम था। Classes and objects is almost done. अब इतना ही आपको ज़रूरत है जानने की। कुछ जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हम बीच बीच में आते रहेंगे आपके लिए। Classes and objects आज पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। कल हम पढ़ेंगे फाइल हैंडलिंग के बारे में, फिर एरर्स आएगा, एंड then almost हम python के एंड पे होंगे। तो C++ के बाद ये दूसरा ऐसा कोर्स है जिसको ऑलमोस्ट हम फिनिश कर रहे होंगे। तो ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, जल्दी से 2000 सब्सक्राइबर पूरे होने वाले हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।